हेलो दोस्तो में नाम है प्रेंस और आप देख रहे हैं एचुकेशन प्रेंस दोस्तो आज की इस वीडियो में फेस्बूक पेज पर एक प्रॉबलम आ गई है उसको लेकर डिस्कस करूँगा और बहुत लोगों को यहां पर प्रॉबलम हो रही है और वो समझ नहीं पा रहे कि यह प्रॉबलम है क्या तो सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ आप स्क्रेंशोट मैंने लिया है आप यह प्रॉबलम देख लीजिए अगर आपको भी इस तरह की प्रॉबलम हो रही है तो इस वीडियो को देखने के बाद आप सीख जाएंगे समझ जाएंगे और मैं यही कहूँगा मेरी वीडियो कर पसंद आती है तो इसको लाइक कर देना आपके मतलब की ही वीडियो में बनाता हूँ अपने चैनल पे और अगर चैनल पर नए आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेगा तो दोस्तों ये कुछ दिनों से ये प्रोब्लम आने लगी है ये प्रोब्लम आखिर है क्या चीज तो जब भी आपका पेज रेस्टिक्टेड मोनेटाइजेसन होता है मतलब कि आपके पेज पर रेड वाला इशू आ जाता है तो आपको ये बग देखने को मिलता है नहीं आपको पोलीशी इशू देख पाते हो कि मेरा पेज किस वज़े से रेस्टिक्टेड हुआ है किस वज़े से डी मोनेटाइज हुआ है नहीं आप अपना वो ग्रीन मोनेटाइजेसन देख सकते हो तो यहाँ पर आपको मैं ये बता दूँआ जब भी आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो आप इसमें अगर रिपोर्ट भी कर देते हैं जहां पर आपको रिपोर्ट का उप्शन दिखरा है तो उससे ये ठीक नहीं होगा क्योंकि बहुत लोगों ने ये करके भी देखा लेकिन ठीक नहीं हुआ और जाकर मैंने भी खुद करके देखा तो ठीक नहीं हुआ इसपे लिखा हुआ है आप देख लीजे नीचे कि ये एक बग है, एक ग्लिच है यहाँ पर यह जल्दी ही fix कर लेंगे आप नीचे पढ़ सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है कि जल्दी fix कर लेंगे यह कुछी दिनों में हट जाएगा तो आपको घबरानी की कोई बड़ी बात नहीं है यह problem आते जाते रहती है Facebook page पे कोई भी तरह की problem नहीं है इससे अगर आपके page पे policy issue है तो वो बाद में आपको show होने लगेगा अगर policy issue नहीं है तो बग के साथ साथ आपका page का जो issue है वो भी हट जाएगा तो यह आपको बाते ध्यान रखनी है पेज पर अगर कोई भी तरह की issue आ गई है तो उससे tension ना ले अगर bug के कारण आ गई है तो यह bug हटने के बाद आपको वो issue नहीं देखने को मिलेगा और अगर वाके में आपके page पे limited का issue आया है तो वो रहेगा चाहें यह bug क्यों नहीं हट जा लेकिन वो issue नहीं हटेगा आसा करता हूँ आप इस problem का मतलब समझ गये हूँ तो समझ गये हूँ तो आज वीडियो को like कर देना और किसी भी तरह का सवाल हो तो मुझे instagram पे message कर सकते हो या comment में कर सकते हो मिलते हैं next video में तब आ के लिए बाई बाई